को शुरू करने से पहले ज़रा जो अभी तक हम एप बना चुके हैं उसको एक दफा उपर से नीचे तक देख लेते हैं कि उसमें क्या हो रहा है उस अच्छा इस आप की जो एंट्री है वो इंडेक्स.js की फाइल है यहां पर यहां पर अपर रगागा है तो यहां पर अपर अपर प्रोवाइडर लगने का मतलब यह पूरी एप में यह अवेलिबल हो जाएगा पूरी अपर इसके context के अंदर आजेगी तो यह provider लगा है और provider के अंदर मेरी जो पूरी की पूरी app है वो provider के अंदर है अच्छा अब ज़रह मैं control और plus click करूंगा नहीं इस app के उपर तो इस app के अंदर से लगे हो इस app के component के अंदर चल लगे है यहां पर देखा है file भी change हो गई पहले मैं index.js में था अब app.jsx में आ गया अच्छा यहां पर क्या हो रहा है use state require हुआ है और react router की कुछ चीज़न require हुई गी है कुछ component require हुए है किसी folder से किसी दूसरे folder से और वह folder कौन से slash component slash home और slash component यह पूरा component का जो folder है इसके अदर एक दो तीन चार पाँच हमारे पस component है वो पाचों के पाचों यहां पर require हुए है ठीक है सब लोग देख रहे है यह अभी तक settle down क्यों नहीं हुग हो तुम लोग अदा गंटा हो गया है अच्छा यहां पर पांच components है जो require हुए है ठीक है यह सारा कुछ हमने last class में बढ़ा था अगर किसी ने miss ना कर दियो यहां पर बैटन यहां पर यह बटन क्या करता है इसके click पर एक state change हो रहा है is login true or false हो रहा है इस button की click पर ठीक है button पर click करता हूं तो वो true हो जाता है button पर click करता हूं false हो जाता है और अगर इस login false है तो navbar different दिखा रहे हैं ठीक है अच्छा ये वाले जो navbar है इसमें about है gallery है profile है और जो दूसरा वाले navbar है इसमें login और sign up है ठीक है इस वाले में आप देखें slash के route पे ये क्या चीज है कि browser में जब जो address बार है उसका जब उसमें slash लिखा वाओ तो home का component दिखा अब इसमें जब login false होगा तो उसमें जब मैं ये slash किस पे लेकर जा रहे है लोग इन पे लेकर जा रहे है तो ये एक नए बार है कि भई login का button प्रेस हो तो slash पे लेकर चले ज़ए अच्छा अब उसके नीचे क्या है उसके नीचे ये routes है route क्या चीज होती है जो s वाला routes है व इसमें मैंने किया सारे routes लिखती है लेकिन एक वक्त में क्या करेगा ये किसी एक को display करेगा depending on की उपर address बार में क्या लिखा है तो यहां पर मैंने link पे इस वाले link पे click किया जब तो address बार में क्या हो गया slash हो गया slash होने पे element कौन सा शो जाएगा home का लेकिन home का कब शो होग थोड़ा सा हमने उसको overview दुबारा से लिख लिए अच्छा अब हमें actual में करना किया है हमारा जो ये एक variable है जो इस button के click पर true false होता है हमने क्या करना है इस variable की जगा पे actual of login sign up हमें लगाना है तो इसको लगाने से पहले ज़रा आके ज़रा login sign up की कहानी समझ लेते हैं के कहान नहीं किया है यहाँ पर मैं गया हम firebase authentication यूज करने लगया है तो मैं firebase.com पर चला गया और firebase.com पर जैसे ही किया तो यहाँ पर देखें क्या लिखा वा रहा है go to console तो मैंने यहाँ पर go to console पर click कर दिया यह क्लिक किया तो यहाँ पर मैंने बहुत सारी apps पहली से बनी भी आरी है ठीक है इन में सक किसी भी app के अंदर सब जाता हूं हमने कौन सी बनाई थी last class में react app hosting यह बनाई थी हम नहीं है अच्छा मैं इसको क्या पूल देता हूं firebase auth example और delete this यह मैंने लंबा सा नाम लिखा है आप चाहें तो आप short नाम भी लिख सकते हैं मैंने इतना लंबा नाम इसली लिखा है ताकि मुझे exactly पता चले कि यह app मैंने क्यों create की ती और मैंने last में delete this लिखा है ताकि मैं बाद में जरुत पढ़ने पर इसको delete भी करो क्योंकि firebase में limited apps होती है तो मैं back to back कई classes पढ़ा रहा होता हूं sometime class में मैं बनाता हूं करता लिमिट पूरी होगी तो मैं किसी app को delete करना मरता है इसली मैंने नाम के साथ यह delete this लगा दिया अच्छा यह ना availability होती है इसकी आप इसको जब को इसको एक नाम लिखेंगे ना मिसाल के दौर पर मैंने यहां पर लिख दिया कि अब मलीक अब मलीक न अवेलिबल नी था इसने बोला आपकी एप का जो आईडी होगी न वो यह वली होगी ठीक है इसके साथ कुछ लगा दिया मैंने का नहीं मुझे मलीक ही चाहिए तो इसन स्क लग दिया थिकर न COVID-19 तो ऐसमें तो आप छोछ वह नहीं पर शुटिङए अपने सक ट्रशप्रब्र हैं पर चाहिए तो आपकोई एच्छा सा नाम अगर रखना चाहते हैं अपनी होग स्कुछ ऑर दीक है hosting का at the end of the day तो यहां पे आप इसको चूज कर सकते हैं, यह once project create हो गया न फिर यह change नहीं होता है, फिर आपको नया project बनाना होता है, तो project बनाते हैं कुछ भी यहां पे नाम रख सकते हैं, तो मैंने, या क्या था, वो क्या रखा था मैंने, firebase, example or delete this, ठीक है, तो यह मैंने नाम तो इसमें जो भी न मतलब कुछ एक, obviously यह available शायद नहीं था जभी इसने FIR करके और पता नहीं क्या लगा दिया, well, तो मैंने का भाई, ठीक है, इस ही नाम से बनाओ, अब मुझे कह रहा है कि क्या analytics को इनेबल करना है, analytics को अगर मैंने इनेबल करता हूं तो मुझे, असल मैं कि नहीं इस्तवाल करना है analytics को, तो मेरे लिए उबेकार है, तो मैं time को बचाने के लिए analytics को disable कर देता हूं फिलाद, अच्छा जी, अब Firebase की app बनके तयार हो चुकी है, मेरे पास कुछ इस तरह का side पे, एक menu दिख रहा है, यहां मैंने किस पर click करना है, यहां पर मैंने build पर click करना है, देखें, जैसी मैंने build पर click किया, तो यह सारा, यहां पर मेरे पास, जो इनकी products थी, उसकी एक list आगी, अच्छा मुझे इसमें से कौन सी product पर जाना है, authentication पर जाना है, authentication पर click किया तो कुछ इस तरह आगा मेरे पास, user interface नदर आ गया, कह रहा है, authenticate and manage user from a variety of providers without server side coding, ठीक है, get started, get started का जैसी मैंने बटन दबाया, तो इसने मुझ से कहा किया, आप कौन सा वाला, इस्तमाल करना चाहते है, login, Google का login, Facebook का login, Game Center का login, Twitter का login, Apple का login, कोई सा भी use करना चाहते है, उस पर click करें, वो चल जाएगा, अच्छा, लेकिन ये Google का login है, ये ऐसे simple ही नहीं चलेगा, ठीक है, ये कैसे चलेगा, आपको बदाता हूँ, अराम से, अराम से, अराम से, जी तो मैं कह रहा हूँ, अभी हम किसी एक से शुरू करेंगे न, किस से शुरू करें चलो तुम मला हूँ, मैं कह रहा हूँ, इमेल पासफ़र्ट से शुरू करेंगे, सही है, इमेल पासफ़र्ट सबसे इजी है, अभी GitHub मैं शुरू करोंगा न, तुम्हारा सर ऐसे गूमेगा और तुम बेवश्यों करेंगे जाओगा, इतना लंबा प्रोसेस है, टोकन लेना होता है, जाकि अपना मैं डिवैलपर्ट पर रेजिस्टर डर्नी होती है, ठीक है, तो जब मैं ये लेक्टर खतम कर लो न, उसके बाद क्वेश्चन का भी टाइम दूगा मैं और ये तुम खुद करोगे, टिटक वाला, ठीक है, ये तुम खुद करोगे, गूगल वाला मैं बता दूगा, कोई मैं बता दूगा, फेस्बुक बता दूगा, न, न, फेस्बुक का जो प्रोसेस है, वो सेम है, बागी सब से सेम है, ठीक है, वेल, कोई भी अभी फिलाल एमेल पासवर्ट से तो शुरू करें हम, अच्छा, लेकिन, ये इस करने से पहले, हमें क्या करना होता है, अपनी इसको अपनी एप के साथ, कैसे कनेक्ट किया था, जारा वापस जाके देखते है, ये न, फाइर बेस, फायर इस्टोर, हेलो ये इदा न, इसके मैं सोर्स में गया और इसके मैं इंडेक्स डोर जेस में था, अपने पास इसको कोडिया पे लिखा था, ठीक है, जिस से क्या ह करेंगे authentication की हम documentation में जाएंगे ठीक है ऐसे नहीं होगा कि क्लिक किया और हो गया authentication की documentation में जाएंगे उसमें step by step follow करेंगे कि वह install कैसे होगा फिर connection कैसे बनेगा उसका firebase की app से फिर क्या चीज कैसे लगेगी और कैसे करके कहानी शुरू होगी अच्छा तो मैंने क्या किया यहां पर go to docs जो लिखाव है इस पर मैंने क्लिक कर दिया go to docs पर जैसे क्लिक किया मैंने तो आप देखें यह पूरे firebase की documentation खुली है तो मैंने यहां पर build पर क्लिक किया बिल्ड पर क्लिक करने के बाद तो यह हमारे authentication करना यह पूरा का पूरा अब देखो यहां पर सारी products आ रहे है database भी आ रहा है fire store भी आ रहा है storage भी आ रहे है मैं authentication वाज़े कहूं introduction अब ज़रा introduction में थोड़ा सा पड़ल देते हैं कि यह क्या बात करना है कह रहे है कि most app need to know the identity of a user कह रहे है कि जब आप कोई भी app इस्तमाल करते हैं तो आपको यह ज़रूत पड़ती है जानने कि यूजर है को मिसाल के तुरपे जो हमारी app है era.sysball उसमें किस खिसम का कोई authentication नहीं है कि मुझे आज तक यह नहीं पता चलेगा कि कितने लोग आके उसको यूजर कर रहे हैं कहां से हैं उनका नाम किया है उनकी email किया है अगर मैं सब लोगों को कोई message बेजना चाहूं मैं नहीं बेज सकता है क्योंकि उसमें किस खिसम का authentication नहीं लगा है तो इसमें identity of user का कोई concept नहीं है मेरी air.syswork वाली app में Knowing a user identity allow an app to securely save user data in the cloud and provide the same personalized experience across all user devices अब मिसाल के तौर पे मैंने एक जगा पे dark mode enable किया तो मैं अगर sign in हुआ वाओं मैं तो वो चीज database में save हो जानी चाहिए कि मैंने एक user room में मेरी app तो मैंने dark mode किया या मैंने अगर कोई ऐसी setting change किया आपने देखा है Facebook पे अगर आप कोई setting change करते है तो आपको हर दाफा फिर वो ऐसे ही दिखाता है मिसाल के दूर पे YouTube पे कर यूट्यूब देख रहे होगर तो उसमें अगर वो जो सेंवा मौड होता है एक्सेंडेड मौड होता है तेटर मौड अब ने अगर इनेवल कर दिया तो आप जब भी खोलोगे दूसरे टैब में भी कोलोगे तो वो तेटर मौड ही खोले है नो तो कुछ setting ऐसी होती है जो सेफ कर देता है फिर आपको हर दफा वो उसी तरह दिखाता है तो कह रही है आपको थोड़ा सा benefit मिल जाता है आप उसको उसकी चीजों को सेफ कर सकते हैं अच्छा आगे चलते हैं वही अच्छा अब यह बता रहा है कि वही हमारे पस नो कौन कौन सा है इमेल पासफ़र्ट वला है और फॉन नंबर वला अथेंटिकेशन हैं के बस और पता नहीं कौन कौन सा है अब आप आगे चलते हैं हेलो वर्ल की तरफ चलते हैं हमने थियूरी इतनी पड़ली काफी है अच्छा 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 इस्टार्ट विचलते हैं नेक्स्ट इंस्टालेशन कहां बताएगा अच्छा ये सारी इसकी कहानी है जो हम थोड़ी देर में डिसकस करेंगे मैं अभी डिसकस करना खाया है अच्छा अब हम डाइरेक्ट आजाते हैं वेब में अच्छा वेब और ये आई-उस और ये एंड्रॉइड और ये फ्लेटर ये क्या चीज है ये ये चीज है कि Firebase असल में सिर्फ JavaScript की अप में लगा सकता है आप वहरे अप में लगा सकता है ठीक है जो C++ में लिखी अप से उसमें भी Firebase इन्होंने इलाओ किया है कि आप उसमें भी लगा सकता है अब आप मिसाल के दूर पे अगर फ्लेटर की अप आप यूज कर रहे हैं तो आप ये वाले डॉक्यूमेंट पाइगे की फिर ये बताएगा फ्लटर में कैसे इंस्टॉल होता है तो हम इस वक्त वैब एप्लिकेशन के काम कर रहे हैं तो हम एप वले डॉक्यूमेंट नाये तो हमें ये बताएगा जैसा कि आपने पहले भी देखा था तो हमें कौन सा गॉत नाहीं हो एक ये फृला करना है ठीक है अच्छा अब ये इंस्टॉलेशन का यहां पर बिजने जिकर नहीं किया है वैसे तो आप सब लोगों को बता है के फाइरबेस इंस्टॉल कैसे होती है लेकिन इसने बोला के इफ यू हैंट अल्रेडी इंस्टॉल तो आप इस लिंक पे जाके इंस्टॉल कर लो तो मै इस वाले लिंक को नजरा नए टैब में खोलता हूं और इंस्टॉलेशन पहले कर लेता हूं फिर यहां पर आजाओ अच्छा कैसे बता रहा है क्रिएट फाइरबेस प्रॉजेक्ट एंड रेजिस्टर यूर एप ठीक है क्रिएट फाइरबेस प्रॉजेक्ट तुम कर चु क्रिएट प्रॉजेक्ट बना दो आपका वो बनके अगेगा अब रेजिस्टर एप कैसे करना है वो यहां पर बता रहा है रेजिस्टर एप में क्या गह रहा है आफ्टर यू है आफ्टर यू फाइरबेस प्रॉजेक्ट यू रेजिस्टर यूर वेबेस प्रॉजेक्ट इन सेंटर ओफ फाइरबेस कॉंसोल ओवर्वीव पेज, क्लिक अन दिस आइकन, ठीक है, वापिस जाते है हमारा कॉंसोल यहां को लव है न, में पे चले जाते है, कह रहे हैं, यहां पर किस तरह का आइकन आरहा हो, डूणते हैं वो आरहा है कि नहीं आरहा है, हाँ, यह वाल इस आइकन पर क्लिक कर रहा है, और क्लिक करने के बाद यह मुझ से कह रहा है कि, नाम लिखो, नाम तो लिख दिया दो, इसमें तो अवेलिबिलिटी का इशू था, इसमें शायद अवेलिबिलिटी वालब ओ इशू नहीं है, वैल, रिजिस्टर आप का बटन नबाल लिए तो यह मेरी क्या होगी, अब यह कह रहा है कि भाई, आप कैसे करोगे, आप ऐसे NPM से इंस्टॉल करोगे फायर बेस को, तो मैंने अपने प्रोजेक्ट में अभी तक NPM इंस्टॉल नहीं चलाया था, आजाते हैं, चला लेते हैं, मैंने उपन किया, यह मेरी आप रन हो रही है, आल्रेडी, तो मैं क्या करूंगा, एक नए टर्मिनल यहां सा दबा के कोड रहूंगा, ठीक है, यह टर्मिनल कौन से मैं, रियक्ट राउटर, और जो रेकेमेंड़ वाला जो फोल्डर था मेरा, ठीक है, मैं इस फोल्डर में मोजूल हो, राइट, इस ही प्रोजेक्ट सब्सक्राल करूंगा, तु मैं कहां पर जाके इनिशियलाइस करूंगा, मेवी इंडेक्स.js में कर लूंगा, ठीक है, मैं इंड़्यूर्ड जीने, घुर्ड जीने, मैं क्या कर दिया मैं जाकि इसको, तमाम के तमाम गोर्ट को मैंना, लाध के तक, इसके बना सकते हैं, भी सब्सक्राइब कर सकते हैं इंडेक्स.js में फिल्हाल मैं इंडेक्स.js में कर रहा हूं ठीक है अलएक से बनाना चाहो तो अलएक से भी बना सकते हैं ठीड हो गया अच्छा क्योंके मैं फाइर बेस पर लॉगिन था जब मैं यह कोड़ किया तो इस वजह से यहां पर मुझे वो सारी जो की वगरना यह सब मुझे मिल रहा है अगरना आम तर पर इस तरह होता है कि आप कॉपी करते हो गोलता है रेप्लेस योर वित योर ओरिजनल की ऐसे होता है लेकिन इसमें पहले से लिखी विया लिए तो यह की बिल्कुल सही है ठीक है इसमें मुझे कोई चीज चेंज करने की ज़रोतनी है इन की ज़रा रहा है ठीक है अच्छा यह हो गया भाई अब यह नीचे क्या option आ रहा है continue to console तो मैंने register app वाला part भी क्या कर लिया complete कर लिया यहां पर नीचे मेरी installation में complete हो गई installation complete होई तो मैं इसको क्या कर देता हूं इस extra terminal जो मैंने खोला था इसको मैं बंद कर देता हूं अच्छा तो अब मैं documents में कहा तक पहुंच गया हूं यह वाला install app create app और यह दोनों काम कर चुका हूं अच्छा install sdk initialize firebase app यह भी उसने कॉपी किया ना initialize firebase app यह जो मैंने initialization किये ना नहीं वो असल में library को बोल ला है sdk मतलब होता है software development kit तो वो कह रहा है कि यह library नहीं है किया दो जो प्यूर के सभी यह यह होता है किसान्य यूज करेंगा तो च्रुक्त है साव यूज करेंगा तो इस डीके अधुर्ट ना कि कहते हैं लेकिन sdk और लाइबरेरी का डिफरेंस अधार में होता है कि SDK जो है एक complete software development kit होता है कि किसी भी software को बनाने के लिए कि मुकमल टूल सेक जो होता है उसको में SDK कहता है ठीक है On other hand library क्या होती है library खुद एक app होती है SDK उस तरह की library होती ही जिसको इस्तमाल करते हुए कोई जूसरी app बनाई जाएगी और एक होती ही just library आप लाइबरी खुद एक app होती है वैसे math.js हमने पढ़ा होता है कि वह एक function है दो नम्रों को प्लस करके प्रेंट करवा लिए वह खुद यूड़ाइस होती ही उसको इस्तमाल करते हुए कोई दूसरी app नहीं बना लिए तो SDK असल में उसको कहते है तो यह वह लाइबरी हमने initialize कर ली इनके दुबान में SDK initialize कर लिया जिस step 2 में यह बता रहा है and we have install firebase यह सब कर लिया हमने भई access in firebase access firebase in your app अब कह रहा है कि भई आपको नहीं जो सभी करना है ना firestore करना है या get अब उसको आप करोगे और उससे आपकी कहानी आगी चलेगी ठीक है बस अभी यहां तक हमारा काम जो है यह वाला पूरा होगया अब मैं कहां से किया था यहां से ने कि if you haven't already installed तो यहां से आप दूसरे लिंक पे चल रहे हो तो वो मैंने इधर खोला था इसको मैं वापिस बंद कर लेता हूँ ठीक है I have installed now अच्छा अब यहां पेसे कहानी शुग हो है कह रहे के वह इनिशियलाइज आप तो अपने पहले से लिक्खा हूँ तो यह बोल्ड करके लिखा हूँ इसका मतलब है यह आपको अब लिखना है यह जो बोल्ड करके लिखा हूँ तो यह मैंने कहा किया है get auth कर लिया आ जाते है अपनी code और मैं initialize आप के बाद और है आठ कि अब और इनिशिलाइ्ट नुद्भाज कर लो इस विमि도 Ts decay मैं अब इनिशिलाइस करले सबाने है तो मैं इनिशिलाइस के बार आगे व экономिन इनिशिलाइस के लो पंधेसाह ना है रखारां अब मुशिक्यों का हुआ है affecting этом बनाया अब यह कह रहा है कि जब नया यूजर आप create करोगे तो वो अपने कैसे करना है वो अपने ऐसे करना है यह ठीक है अब यह नया यूजर आपने कहां से create करना है sign up के page पे खड़े होगे यह यह ना sign up के page पे खड़े होगे तो हम जल्दी से पहले तो चलते हैं sign up के page पर दबे बना लेते हैं forms तो यह मैंने sign up का page है यह यहां पर जाके मैंने क्या करना है सबसे पहले दिसस साइन अप पेज तो लिखा भाई था यहां पर मैंने एक अधर form मना लेड़ा है ठीक है अभी मैं formic बगर यूज नहीं कर रहा है just to keep it simple मैं भी simple इसमें boxes बना रहा हूं तो मैंने यहां पर लिखा भी input एक अधर और मैंने का यह email होगा और उसके बाद मैंने का कि input एक अधर और यह password होगा इसके जो type होगी वो क्या होगी password होगी ठीक है और यह कदर यहां पर बटन होगा जिसमें sign up लिखा होगा ठीक है और इस button की type क्या होगी होगी ठीक है इस button की type मैंने बता दिया कि बटन होगी अच्छा अब यहां पर उपर मैंने बोला on submit जो मेरा होगा तो वो क्या होगा sign up handler कोई भी नाम रख सकता है इस function का मैंने sign up handler इसका नाम रखा है अब मैं यहां पर आके बोल दिता हूं कि सब्सक्राइब कोई इस इन दो इन पूट से वैल्यू उठाने तो वैल्यू उठाने के लिए मुझे करना पड़ेगा एक स्टेट चाहिए होगी मैंने का इमेल, sent email equals to useState अच्छा यह आटो-इंपोर्ट बीस ने कर गई हो अच्छाइशन में जैसे इमेल, sent email, password, sent password यह मेरे पस दो अधद state बनगे अब इन दोनों state को मैंने क्या करना है इन दोनों के साथ connect करवाना है अब अब अगर फॉर्मिक होता तो मझे यह दो दफा यह लिखना नहीं पड़ता है वो एकी दफा में उपर काउ होता है लेकिन फार्मिक को भी हम छोग देते हैं अच्छा इस पर क्या गरूँगा मैं ऑन्चेंज पर मैं बोलूँगा कि भाई सेट रडी मेल सही है यहां पर मुझे एक अदर इवेंट मिलेगा और मैंने को लगा कि भाई इसके नीचे बाले पर लगा देता हूं और यहां पर मैं क्या देता हूं अच्छा एक रिपीट पास्वर्ट पी होता है ठीक है तो रिपीट पास्वर्ट भी मैं आपर बना देता हूं अब लेकिन वह भी खिलाल उसका कुछ हो नहीं रहा है जाए एक ही रहोगा में तो इसकी विए टाइप पास्वर्ट कर दी अच्छा प्लेस ओल्डर ने इसमें लगाया अब लेस ओल्डर लगा देते हैं तोरूं में मैंने का भई प्लेस ओल्डर इमेल ठीक है लेस ओल्ड पास्वर्ट ठीक है न था बंदे को पता तो चले कि करना किया लिखना किया तो अभी तक कुछ साइन अप का फॉर्म है चल क्यों यह रहा है रोग दिये क्या बना इसको फेड़ पार सोर्स में अव दिस दिस बदा निए को यह रहा है आख यह काफिवाही आज सा दिखरेंगे चाहिए तो अब यह कुछ इस तरह कर दिख रहा है कि यह शुरू में जब यह रहा है यह पर कुछ इमेल वीमेल कुछ तो लिखा हूँ ठीक है और लास्ट वाले में क्या रगा रहता हूं प्लेस ओड़र अगर साथ में लेबल्स भी लगाते हैं तो अबर क्या ही बात है ठीक है लेबल्स भी लगा रहता है अच्छा लेबल लगाने का जो है सही तरीका वो यह नहीं है ठीक है सही तरीका आपको बता है लेबल का टैग होता है उसके साथ आईडी और फॉर करके लगता है वो सेमेंटिक टैग्स है एक्चुली ठीक है लक्तिक है तो यह मेरे पास साइन अप का इक टीपिकल सा एक फॉर्म बन चुका है ऐसमें यह सजेस्ट पास्वरडना आ।पमैटिकली शो़ कफेन थाइस अब याब बहुती हैłem अब कर देखें आपको लेकिन नहीं अब इस प्रोंग नहीं किसे कि आई रहे हैं आई आई कि अच्छी को यार आई इस टी में अच्छी एमल एट्रिव्यूट होता है हुए एक हेस्टिमल कर और तो कम्पलीट हाँ अव्यावार्ड बाव्जर में अगॉअटा है। हर ब्राउजर में अगॉटलीत तो हुता है। अब साइन आपके फॉर्म में क्या-क्या होता है तो लैगज को ऑफ़ने हो तो राम नेम को पकड़ जो पकड़ देगा हुआ। आप जयसे यहां पर मैं लगाता हूं ना मैंने का के नेम कियोंके साइन अप की फॉर्म में नेंड होगा, obviously अब दो, आप दो, टाइप नेंड होगा यह ताइप तो थेक्स होगा, रे बाग रह लिए सब्सक्राइक, और प्लेस होल्टर बैने का भाई, एंटर यूर नेम। ब्राउजर मुझा उपने पास अब देखते है मेरा आउट कंप्लीट इसको पक्ड़ टाए यहां पर हुद आप सेवुए लेगिन रहां तो इसमें मुझे बताना पड़ेगा कि इसक consume得 क्या है ने मे तो प्र ये उसको प्कड़न्ने लगते हैं तो मैं एट्रिप्यूट लगाऊंगा और अटो कम्प्लीट नेम सइड है अब देवो क्या होता है अब मेरा अटो कम्प्लीट ना अटो मैटिक इसको ऐजा नेम ट्रीट कर रहा होगा क्यों नहीं करता है अब यह वो करेंगे सब समझ जो गए अच्हाइँ नेमके इलावा इस इसको यह भी बतानापड़ेका को ऋसे ब देज इन ये डिफन नेम ऐरो दानापड़ेका यह एक्जालेंगों में यह नेना झजीचिया यह प्ली यह ऻो फो चया है अजयू अजब आ हो कि एक आटो अटो कंप्लीट आफ्ट किया तो इसमें birthday है credit card number है पता नहीं क्या किया है एक हलार तरह की चीज है हमारे जो काम की जो चीज है ना वो क्या है वो यह new password ठीक है current password यह देख रहे हो अब जहां पर अब नियू password लिखोंगा महां पर क्या ऑग रहे गई है सजेस्टर नियू पास्वार्ट यह बो शुगरेगा अच्छा तो मैं यहां पर चो पास्वेर रह रहा है यहां पर यहां में क्या लिखंगा यहां पर में जाकर बताऊंगा कि इसका जो आटकम्प्लीट है बो क्या हो सब्सक्राइब करें नियु पास्वर्ड अब देखते हैं चलता है कि नहीं पास्वर्ड अच्छा इमेल पर मैं इमेल लगा देता हूं ऑटो कम्प्रीट पर देखो ऑटो कम्प्रीट में अच्छा इमेल एक अलग है और यूजर नेम अलग है ठीक है दो चीज़ें इसके अब इमेल के अंदर ना इमेल कोई सीपी मतलब जैसे फॉर्म फिल्ग अब करना दो इमेल लिखे रहे होते हैं यूजर नेम जो वो क्या है जो पास्वर्ड क एक यूजर नेम बहुता है तो इन दोने में थोड़ा सा फर्ग भी होता है ठीक है तो मैं क्या रिखूना मैं यूजर नेम लिखूंगा जैसे गटप.com पे जो आप साइड रहे होते हैं तो आप वह बोलता है इमेल या यूजर नेम दो में तो ने तो वह पी यूजर नेम होगा आपर इमेल नहीं होगा तो मैंने क्या किया इस यूजर ने मुझे को पापी किया अभी देखते हैं यह इमेल में मुझे कोई सजेशन नहीं दे रहा हुई है जब मैं यहाँ इसको मैं किलियर भी करता हूँ केशो इसका अब इमेल में मुझे कुछ सजेशन वगर नहीं फिर देखते हैं को लगाने के बाद देता एक नहीं देता तो किमेल पे आया यहां पर अगद करें पोस्टोर को फके अच्छा तो मैंने किस पर लता ही आप़ा फी या गाप यह दूसरे फ्पर लगादिग यह तीब निए ऊच्छ sol 2 At कंटर्म पासवर्ट कभी होता है अब मैं जरा इसको रीफ्रेश करता हूँ और टो फिल तो में राय भी होता हूँ पासवर्ट पे ऊसजीज़ पासवर्ड अभी भी दे रहा है में भी इसको ज़िसको बंद करके मैं दुबारा उन स्टैब को तो मेबी शायद ये कुछ सांस ने कान वे हैं नालग से देख लेगा हूँ रियक्ट और टो फॉर्म अलग से मने गूगल पर लिख दिया ये कोर्ट साइंट बॉक्स में किसी ने एक्जैम्पल बनाई दिये इस टैग और फॉर्म लगा लेता है अलग सावाल पूछा होगा लेकिन उसके सवाल में हमारा जवाब चुपाव होगा दूसरे पर जबता है आटो कम्प्लीट एक्ट्रिब्यूट लिख देता है रियक्ट देजन्ट रेंटन आटो कम्प्लीट आफ आटो कम्प्लीट और आफ ही लगाया अप्ट सही असने का ऐसे लगेगा एक बंदे ने किसी ने बोला है सही भी यह असल में लोग अच्छा लोग ना ज्यादा अतर मैंने देखा इंटरनेट पे इसको आफ करने के चक्कर में रहते हैं पतनी क्यों मुझे समझ नहीं है कि इसको आफ क्यों करते है लोग बिलावाजा अफ करने की लगेगा और गूगल्ग्रोम इसको आफ करने नहीं देता है जनी असानी से गूगल्ग्रोम आखरीयत तक जोग लगाता है कि किसी तरह यह ओन हो जाए तो यह देख रहे हैं, उसने बोला कि रोल करके भी लगाओ, प्रेजेंटेशन करके, तो फिर जाए कि यह आफ हो देगा, किसी ने बोला कि यह भी बंद हो गया, मतलब माइनस कर दिया लोगोने कि भई यह तेरा जवाब बलत है, ऐसे नहीं हो रहा है, तो आफ करने की लोग बड़ी कोशिश करने है, लेकिन मेरे साब से इसको आफ करने का कोई सेंस नहीं वांता है, तो हो अला हमारे मतलब की जो चीज हाना, वो मिल नहीं गा, auto complete attribute using react.js, इसमें दिखते हैं, जो अजिवर इसना आपने question में एक दफ़ा autocomplete on लिखा है, एक दफ़ा autocomplete cc number लिखा है अड़ी credit card number लिख के नहीं लिख लिए तो मतलब password मेले पर credit card number show करने लिख जायेगा, अगर वो काम सही कर गया नहीं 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 वो show थोटी में होता है एक और मैं नेम बनाता हूं इस पर में अटो कंप्लीट में क्या लिख दता हूं CC डैश नंबर ठीक है यही तरना CC डैश स्वाइश नंबर हम देखते है क्या हूता है आटो कंप्लीट रोग्या है कामी नहीं कर रहा है सफारी पर ट्राई हुटते है अच्छा यहां पर नोट किया इस वाले पर ना और इस वाले पर देखो चीज थोड़ी डिफरेंट आरी है यह मुझे सिलेक्ट करने कारशन दिना है मेरे पस कोई कॉंते से़हन है ऑचा पासवर्ड पर मुझे पासवर्ड का ऑप्शन दिना अम नौ zwischen यह वह आघंए लगाने की वाजा से यह our same देगो suggest strong password door Ho ज़ये हैं अजिन तम जीए बर फाल तो इसलिए वो दुबारा शाय शो नहीं करता है हाँ, इंकॉग्निटो में ट्राई कर सकते हैं मगर इंकॉग्निटो में तो आटो फिल चलता भी नहीं है ना आटो फिल नहीं सबता आटो फिल चलता इधर ही है उन ही सब्णिटो पर आटो है आटो अब यह इसको तुम जीधो नहां है जो शीएन है जैसे ना आगर वर एंसलै की तवरक में कर लेते हो लोगिन कर लेता है ना Ann Maker जो दो पहलेसे आपका पासवर्ड लिखा वारह हään उसको कैसे बता apologize प्रवाला यूजर्वे पर नीचे पासवर्ड कैसे पता जो तो अच्छा नहीं अगर मैं इसका नेम का एट्रिव्यूट यहां पर लगा दो मैं नेम इक्वल्स तू नेम और इसमें लगा दो इमेल देखते हैं वहीं से शाहिद प्रदशल जातो अच्छा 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 तो कह रहा है यह देखो न इसने क्या गया है अच्छा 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 तो यह था नेम की फील्ड के अंदर ना आटो कंप्लीट का नाम लिख दो यह देखे लो नेम थोड़ा सा इस तरफ है यह इंडेंटेशन इसके साथ हुई भी अब यह जो सारी चीज़े है वो नेम में लिखी जाएंगी गिवन नेम या फुल अच्छा अब इसतर ll s c amr. नेब गन एर नेम में लिख देहां सबसे पहलेवले में तो यह compare चांटेवी में लगज। यहार कंट्री पकड़ा दे लग किया दे पाडिस्तान शोग लगा है बिल्गुल सही पड़ाया सब भीगुल सही पकड़ा तो अब अमने क्या करना है यह अपर लिखा वह न इसको अच्छा ऑन नहीं भी लिख्खें तो अब बाइडिफल्ट ओन ही ए ऑटो कम्प्लीट और पढ़ाया। ही तो मैंने नेम लिखें आए यह यूसर्नेम टेख और नियू पासवर्ट वह ने किसर्पे लिख लिख दिया वह भी लिख लिख दिया है मैंने नेम पर लिख दिया कि यह नियू पासवर्ड और यह रिपीट पासवर्ड का भी कुछ होता है वो भी अब दूनता है कौन सा वला है देखो पहले से लिखा वा गया पहले लिखा वा नहीं आ रहा था पहले से suggestion दे रहा था अब लिखा वा गया अब ये confirm passport पे जब मैं लगाऊंगा था तो वो भी लिखा वा जाएगा पहले से चलते हैं यापर देखते हैं अच्छा a new password when creating new account, changing password this should be for the new, enter new password, confirm new password field as opposed to enter this, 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 this current password, we put the login form, login form, username and current password, now the password is saved, this site, we put the repeat password, but now it is अच्छा नहीं मेरे खेल है वो रिपीट पासवर्ड भी वही आता है यह जो लिखा हो रहे है नियू पासवर्ड अपना है यही आता है अब सजेस्क नियू पासवर्ड पर करते हैं सजेस्क पासवर्ड यूज स्ट्रॉंग पासवर्ड अच्छा नहीं नहीं साइनप के फॉर्म में खुद ही आता है मिसाल के दौर पर कोई ऐसी साइट बताओ जब साइनप करते हैं अच्छा नहीं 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 जब मैं उसको राइट क्लिक करके सजेस्क पासवर्ड करता हूं तो दोनों में उसको पेस्ट कर देता है लागी यह होता है अलग से लिखते है ना आटो कम्प्लीट नेम फॉर अंग कंफर्म नियू पासवर्ड ठीक है यह किसी ने सवाल पूछा भाए कि यह कैसे हुटता है कि अभी मैंने नियू पासवर्ड पर दोनों पर नियू पासवर्ड लगाया था तो इससे मेरे पस एरा ना रहा है सही ह हमारा भी सवाल है ऑन्द कंफर्म ने पन्द रहनिक और सलग गलतन पासवर्ड पासवर्ड है तो इन्स पासवर्ड प्रेश Siur दूअ झाल झाल यह दाइरेक्टिया पे चला जा रहा है दोनों के उसको पेस्क नी कर रहा है यह प्रापल्लम हो यह बी सजेस्स पासवर्ड यूzh से प्राइस प्रइस्वड अब्डेट पासवर्ड जैसरे प्रेस करना है धोनों में टाइब हो जा रहा है से थैं साही है मतल схраж अबोडला सभ की एक बiousड़ा आपी है तो पहले से लिखाव आ जाता है जो सेव पास्वर्ड है वो इस तरह से आता है तो यह हमें बता चलिए वेल अब साइन अप का जब मैं बेटन प्रेस करूंगा आप कोड में रख आ गया यह रहाँ और असल में रखता हूं इस तरह जब यह बार बार हो जारे गूह तो एक मैं इसकोड नेम के लिए बना लिए आख्छी नेम और से तरह एक मैंने नेम के लिए बना लिए ऑनचेंच सब्सक्राइब और पासवर्ट तो तीन चीजे मेरे पास आगे इसके जरीए मैंने अपना यूजर कहां पर करवाना है साइनप करवाना है अच्छा साइनप हैंडलर पर मुझे इवेंट मिलेगा इस इवेंट पर मैं प्रिवेंट डिफॉल्ट लागा जिससे मेरा क्या होगा पेज रिडोड रहा नहीं होगा जो के डिफॉल्ट बिहेवियर है सब्मिशन पर के पेज रिडोड हो जाता है ठीक है अच्छा जब मेरा साइनप कंप्लीट हो जाएगा न तो मैं फिर रीसाइट भी करता हूं पर पर प्रिवेंट करता हूं पर कुछ भी नहीं होता है तो फॉर्म पर मुझे रिचेट भी करवाना है किसी नहीं किसी पॉइंट तो अब मेरे पस क्या मौझूद है नेम इमेल और पासवर्ड यह तीन चीज़े मौझूद है अब मैं वापस जाता हूं फाइर बेस की ड यह तमाम का तमाम कोड में क्या कर लेता हूं कॉपी कर लेता हूं यहां से और यह कोड कोड करके मैं क्या करूंगा यहां पर साइन अप के बटन के अंदर लाके मैं पेस्ट कर देता हूं ठीक है और अब देखते हैं कि क्या है इंपोर्ट वाला जुस चीज है वो तो जाहर यह तोप पे जाती है यहां से बैसको कट करोंगा यहां पर गर दोगा जी यह यह वेस ओधनिकेशन की डॉक्यमेंटेशन से यह आप आए लेटे ना सब्सक्राइब यह यह यहां पर गाइड में जाओगे गाइड में जाके ऑथेंटिकेशन यह वेब और वेब के अंदर गैट स्टार्ट बचा अभी आप सिर्फ देखो अभी यह करो नहीं मैं आप टाइन दोंगा आपको यह इंप्लिमेंट कर नहीं लिए ठीक है अभी देखो सिर्फ अच्छा जी तो यह हमारे पास जो है साइन अप हैंडलर हमारे पास बन के आ चोग है इस साइन अप हैंडलर के अंदर क्या काम हो रहा है const auth equal to get auth get auth करके authentication का यह मैंने क्या ले लिये है यहां पर handler उठा लिये क्योंकि मैंने अपने पास जो मेरा index.js है वहाँ पर मैंने इसको एप को initialize तो कर दिये हरत है GET auth यहां पर उना 있어 लेकिन जहां जहां पर्वर उसको यूजज है इसको पर कर जाउब करलें और यहां पर्यों करते हैं आपढ़स करे सब्सक्राइब कर इसको प्रफेटर पर सब्सक्राइब कारिव गरत सक्ता हूं उसके बाद create user with email password यह मैंने उपपर यह भी import किया यहां से इसको मैं call करना हूँ create user with email password में मुझे क्या चाहिए? तीन चीज़े चाहिए नमबर एक auth का handler ठीक है? auth का handler यह बताएगा कि मैं कौन से firebase की app से connection बना के बैठा हूँ नमबर टू email, नमबर ट्री password तो यह थीन चीज़े, email की जगह पर यह email आ गया हूँ और password की जगह पर यह password आ गया हूँ अब name भी मुझे साथ साथ भेजना है अभी वह देखते हैं कि name हम कैसे भेज रहे हूँ हूँ जैसे ही मैं यह call करूँगा तो dot then अगर यह sign up successfully हो गया बना तो dot then में मुझे क्या मिल जाएगा उस user का पूरा object मिल जाएगा जो अभी अभी create हूए और साथ साथ वो login भी हो जाएगा अगर उसमें कोई error आगया तो यह catch चलेगा जिसके अंदर अभी कुछ भी नहीं हो रहा लेकिन मैं काम करता हूँ screen के उपर इस error को print करवा लेता हूँ ठीक है अगर यह catch चलता है तो मैंने screen में यह बात प्रेंड कर वाली के firebase का जो sign of error और एकर sign in properly हो जाता है तो मैं बोलता हूँ इस user को क्या करो screen पर print करवा दो console.log user को screen पर console वाली screen पर print करवा दो ठीक है यहां तक समझाई यह बात अभी इतने को चला कर देखते है फिर name कैसे बेजा जाता है वो भी हम चेक करते हैं यह मेरी एक आ चुकी इसका मैं console open दिर लेता हूँ console और मैंने कहा कि name इंजमाम मलिक email malik at sysborg.com password 123456 123456 जैसे ही मैंने sign up का button प्रेस किया तो यहां पे मैंने पस क्या error आ गया firebase sign up error firebase error auth operation not allowed ठीक मुझे कह रहा है कि यह operation आपको करने की अजासत नहीं है ऐसा क्यों कह रहा है यहां पर मैंने कुछ गड़ड किये गया okay मुझे यहां पर बताना पड़ेगा कि मैंने कौन कौन से अलाओ करना है in the method जो के इनको documents में जिखर करना चाहिए था यहां पर लेकिन इनोंने उनकी यहां पर शायद जिकर नहीं किया इनको यहां पर जिखर करना चाहिए था कि यह एने बेल करना होता है कर दो कि यहां जाते हैं वापस इस अथेंटिकेशनले पार्ट में और यह कह रहा है कि आपना में बताओ कि कौन से मैथर्ड को आप अभी यूज करने लगे हूँ मैंने का इमेल पास्वर्ड को मैं फिल हाल यूज करने लगा हूँ तो यह देखो यहां से ना इनेबल नहीं हुआ हुआ है इसको मैंने इनेबल किया और से बटन दबा गया है नीचे वाले किया है नीचे वाले किया है आप सिर्फ इमेल एंटर करते हो आपको एक एमेल आगती है अब भाई अभी सिंपल वला तो करें नहीं हुआ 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 है तो अब मेरे बस ना साइनिन मेटर्ड है कि आगी है इमेल पास्वर्ड वाले असल में देखो फायर बेस की ऑथेंटिकेशन में इतना पुछ है कि अभी हम दो तीन दिन तक है एक्स्वरों करते रहें करने एक चीज करके देख लें भू तुम से रह करवा लोंकर ठीक है सबसे बड़ा काम तई आप लोगों से करवाना है मैं तो कर दूंगा यहा पर बैठा बटा ना तो लगा रहूंगा मेरा काम है को और तो कोई काम नी एख नहीं है अभी यहां से घर जाओंगा तो भी ब लेकिन आप लोगों से करवाना भी तो है अभी यह जो जितने मुझ से कह रहे हैं कि सर वो नीचे वाले भी चेक लगा दे हैं सर वो गेठाब बला भी कर लें अभी देखते हैं करता को अभी अगली क्लास में पता चल जाएगा कि कौन-कौन करके लाता है तो यह यहां से कि कि इसे वाला तह बойдए इस वजए से वह वरखनी क्रें तो वह उसको अब दुबारा से त्राइ करता हूं दुबारा से साइंआप का बड़क दवाता हूं तो अबकी बार इसने क्या बोला डाकी योजर क्या हो चुक अस फॉल्स है मैंतने डेटा में काफी बहुत चीजल लेर्ट फॉट यॉरा कि आप आतोल करते हैं अब ये सारी चीज़ हम एक्स्प्लॉर करते हैं थोड़ी थोड़ी करकर एक्सप्लॉर करता है ठीक है वापस हमा जाते हैं अस डॉक्यमेंट की अनकर हमारा यूजर जूँनेर एसे करके तोगा है कि यूजर क्रिए ढजा है। यहां पर मुझे य tę यूजर की आपवा एकु यहां क्लिक करंगा है। इमेल यह है। इस पर लोग बना हिए कि कौन से हमेल इमील पासवर्ट सो है। इस यूजर की यूईगायडिय की डेट है कब वो है, नहीं है, आखरी और कुछ चीज है, reset, password, disable, delete, delete भी मैं इसको कर सकता हूँ, क्योंकि मैं हूँ super admin, तो मैं इसको delete वगार भी कर सकता हूँ password नहीं दिखाता हुँ, password नहीं दिखाता हुँ, password आपको नहीं दिखाता हुँ अच्छा, अब अगला काम क्या है भई, अगर पहले से कोई user मौजूद है, बना वा है, तो उसको sign in कैसे करवाना है, तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, यही सेम काम, sign in के पेच पे एक form बना के, और यह sign in वाला काम हमें करवाना पड़ेगा, ठीक हो गया, तो मैं यह सारा क क्या करता हूं, यहां पे से copy कर लिता हूं, ठीक है, यहां से मैंने copy कर लिए सारे का सारा कोर्ट, और अब मैं कहा चला जाता हूं, login वाले page पे चला जाता हूं, और login वाले page पे जाके, वो सारा का सारा कोड मैंने पेस्ट कर दिया, लॉग इन वाले भी जागे, अच्छा, लॉग इन करते हो जे नेम लिखने की जुरूत नहीं होती, हटा दिया उसको, सभी है, ऊपर यूज स्टेट बना बनी है, तो यूज स्टेट को कैसे करेंगे अब, यह आटोमेटिक इंप सभी है, लॉग इन एंडलर कर दिया मैंने, और क्या है, यह क्रियेट यूजर एंड पासवर्ड अब यह जाहरे लिए नहीं लिखूंगा, मैं बसका नाम कुछ और लिखूंगा, तो इतना कोड तो खेर, अभी यह रिपलेस हो जाएगा, यह कोड तो मैं हटा दाता, सभी ह अब ही यहां पर और क्या है, इस इस साइन अप पेज नहीं, इस लॉग इन पेज, ठीक है, लॉग इन है, इस फॉर्म में भी मुझे नेम की जुरूद नहीं है, मुझे सिर्फ इमेल और पासवर्ड चाहिए, और पासवर्ड के मुझे अटो कम्क्लीट में क्या चाहिए, यह नियू पासवर्ड नहीं चाहिए, क्यासे खुलता था वो क्रेंट पासवर्ड, यह यहां पर था ना, एक है नियू पासवर्ड और एक है क्रेंट डैश पासवर्ड, तो मैं इन क्रेंट पासवर्ड उसमें लिग देता हूँ, उससे क्या होगा कि जो पहले से सेव प्राउजर में जो केशे हुआ है ना ब्राउजर में आटो कम्प्रीट पे जो सेफ हुआ है पासवर्ड यहां पर पकड़ के लिखा रहे है तो यह मैंने जना आप लॉग इन का फॉर्म यह हो रेडी कर लिए अब मैं लॉग इन के पेश पे जाता हूं तो कुछ इस तरह का म इस से पहले एक ब्र भी चाहिए मुझे तो यह मेरे पास अब क्या हो गया देखो पहले से यह मेरे पास यूजर नेम और पास्वर्ड लिखा वा गया जो मैंने अभी जाहरे साइन अप करते हैं उम्हाने सेफ किया था वह यह लिखा वा गया और अब मैंने क्या करना है यह वाला code लिखना है किसी existing user को अगर मैंने login करवाना है तो यह मैंने paste कर दिया इंपोर्ट वाली लाइन जो टॉप पे जाएगी obviously क्योंकि इस वाली JavaScript के अंदर यह allow नहीं करता है कि इंपोर्ट आप बाद में करें पुरानी वाली में हो जाता है इसमें कहता है इंपोर्ट जो बंदे ने अभी टाइप किया वो यहां पर बास करेंगे अगर बंदे ने सही एंटर किया तो साइन इन हो जाएगा अगर गलत एंटर किया तो एरर आजाएगा एरर को मैं क्या करता हूं स्क्रीन पर प्रिंट करवा देता हूं ठीक है मैंने यहां पर का कि firebase login error और error मैस इसमें से code और message दो चीज़े इसने अलग की विया है तो यहां पर code भी प्रेंट करवा देता हूं और message प्रेंट करवा देता हूं अब इसमें जितने error possible हो सकते हैं कि इन्वैलिट password, invalid email और भी कई तरह के password है तो वह सारे की एक list बनीवी इनके documents में वहां से आप जाके अगर चाहें तो देख भी सकते हैं कि क्या क्या code मौजूद है अगर यह properly sign in हो जाता है तो मैं यहां पर कहता हूं console.log ठीक है login successful और comment डालके मैंने क्या करवा दिया user का पूरा object प्रेंट करवा दिया कि यूजर जो मिला है उसको प्रेंट करवा लिए और form reset मैंने उसमें नहीं करवाया था न साइन अप वले हो भी करवाना हो था तो अपमें इदर आगे देखता हूं जराब मेरे पास जो login का page है उसमें यह email और यह password जो sign up के वक्ती सेव हो गया तो वो आगया है यह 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 username login सही है तो यहां पर login successful लिखावा हो गया ठीक है और यह मेरा पूरा user का object भी प्रेंट हो गया अच्छा गर मैं इसमें गलत password लिखता हूं password में से एक मैंने माइनस कर दिया और अब मैं login करता हूं तो यह मुझे क्या कह रहा है firebase login error ठीक है देखो code आया है यह auth slash wrong password यह code था और यह पिर message है code और message दोनों brand लवाया है तो यह code आया है और यह message आया है अब यह code कौन-कौन से हो सकते है possible उस सब की list मौजूद है firebase के documents में वहां से आप देख सकते हैं ठीक है अब यह तो मसला मेरा हो गया हल sign up पी हो गया और login भी हो गया अब मसला एक रह गया वह मसला जैसे ही वह sign in होता है यह login होता है तो मुझे फौरर रॉट है तो मुझे फौरर इसको ग्रोग खराता है यह तो मने चेंज करना था इस variable को मने चेंज करना था न रियल टाइम में वह तो नहीं हो अभी तक तो नहीं हो दो यहां पर अप कुछ ऐसा गेम चलाना है के रील ट क्या बताया है set and authentication state observer कि हमारे पास एक अब ऐसा तरीपा मौझूद है जिससे हम observe कर सकते हैं state इस वक्त login है बन्द है या logout है उसकी state को observe करने के लिए observer model है वो observer कैसे काम करता है वो कुछ इस तरह से काम करता है कहे रहे भाई ऐसे करें कि आप इंपोर्ट कर लो मैं खीक इंपोर्ट कर लेते हैं इंपोर्ट मैं किसमें कर रहा हूं एप.js की फाइल हो ठीक है क्योंकि यहीं पह वो वा बहुत एक चाहिए होगा वा मा कर सकता हूं इसा नहीं कि किसी एक जगह पर करना जुरूरी है, मतलब कहीं भी कर सकता हूं, किसी एक component में मुझे अगर observe करना है कि इस वक्त लॉग इन लॉग ओड़, ठीक, तो मैंने क्या किया है, यहाँ पर इसको import कर लिया, get auth और on auth state change, यह देखो नाम सही पता चल रहा है कि क्या काम कर जिस पर रिखा होता है, on state change, इसका मतलब होता है, यह periodically चलेगा, यह function एक बार नहीं चलेगा, event होगा है, ठीक है, on का मतलब event होता है, इसका मतलब हम उसको register कर देंगे, वो event मिलेगा, कभी भी मिल सकता है उसको event, multiple time मिल सकता है वो event, तो जब वो event अकर होगा, तो जब वो function चलेगा, तो actually होगा किया, कि on auth state change पे एक मुझे वो event देगा, कि भाई अभी यह state change का event अगर होगा है, अब वो पहले login था, logout था, login होगा होगा है, वो मुझे उस state change का data है, event का जो payload होता है, उसमें मुझे वो data भी मिलेगा, कि भाई अब असल में होगा है, लोगा होगा है तो on state change यह मैंने इसको import करवा लिया, import करवाने के बाद यह नीची का जो code है इसको मैंने copy किया, और इसको copy करके मैंने कहां पे रख दिया, अपने app के यहां पे रख दिया, इसको मैंने, ठीक है, app के यहां पे इसको मैंने रख दिया, अब देखो हो क्या है, इसने का get auth, get auth आप के बाद on is create change, और उसके बाद एक function है यह इतना बड़ा, नोट कर रहे हो, यह function कब चलेगा, यह function जब चलेगा, जब चलेगा, जब ऑथ change होगा, लोग इन से लोग आउट होगा या लोग आउट से लोग इन होगा जब यह चलेगा, ऐसे नहीं चलेगा, अचा जैसी page ल बंद करके मैं tap दोबारा उपन करता हूँ, तो वो तो पहले से लोग इन था या नहीं था वो तो स्ट्रेट रहेगी ना, क्योंकि यह कुटीज में से होता है, कि आप इसमद लोग इन है नहीं है, कुटीज खतम नहीं होती है, अगर ब्राउजर बंद भी गरते ना पूरा अगर शट्डाउन भी करतें PCO, आप दोबारा से आप उपन करें, और आपकी cookies अगर है मौझी तो इसका मतलब आप अभी भी login है, तो वो login का state यह एक दफा तो फोरण ही चल जाता है, अप लोड होती ही, तो आपको बचा देता है कि इस आप क्या state है, फिर दोबारा कब च नहीं है, ठीक है, तो मैं कहता हूँ, इस user अगर है न, तो मैं कहता हूँ, set login को क्या करो, true, यह करोंगा न, और else में क्या करवाओंगा न, मैं कहूंगा इसको false करो, सही है, बिल्कुल okay होगी है, जबरदस होगी है, चलते हैं, अच्छा इस पर console तो मैंने करवाया ही न, console भी करवाता है न, ताकि मुझे exactly पता चले कि कब चलता है, मैंने का बई, auth, change, और, login, login, user भी मैंने यहां रेंट करवागी है, ठीक है, और इसी के नीचे वाले में, else में क्या लिखता हूँ, okay, auth, change, logout, और logout पर कोई user नहीं है, कुछ भी प्रेंट नहीं हो, ठीक है, ताकि जब यह if चले यह, else चले तो मुझे exactly पता भी चलता, के भई, हाया, यह इसकी वज़ा से हो, चलते हैं यह, अब देखो, problem क्या है, refresh किया मैंने, कितनी बार चल गया, auth, change, अच्छा, काम मेरा होग है, जो मैंने करवाना था, अब logout का, क्यूंके मैं रबस button नहीं है, तो मैं इस वक्त logout इसको करी नहीं सालता, यह login है, क्या है, मैं यहाँ से button दबागे इसको logout पे लेके भी जाओंगा तो यह दुबारा login करता है, क्योंके वो दुबारा चल जाता है, अब सवाल यह है कि यह इतनी बार क्यों चलिया, क्या मैंने कोई mistake कर दी है, चले जा रहा है यह तो, infinite loop होगा है यह तो, अच्छा यह किस वज़े से हुआ है मेरे भाई, कि यह जो on odd change है रहा, यह क्या होता है, listener register करता है, क्या करता है यह, listener register करता है, यह code जितनी बार चलेगा न यह उतनी बार listener register करेगा, और यह जिस जगा पे लिखावा है code, यह बड़ी खतरनाक जगा पे यह लिखाव है component के अंदर, component के अंदर लिखे में होने का मतलग यह है, कि react क्या करता है, component को, जब भी component में या उसके state में कोई change आता है, तो component को re-render करता है, और यह function दुबारा से चलता है, और चूंकि यह app component है, तो app component का कोई children भी अगर आगे पीछ होगा, तो शायद उस व अधनी बार रेजिस्टर हो जाता है, अब क्या ज़ना है, अच्छा इसको unregister ही करना होता है, यह है यह एक्जान में रखने वाली बात है, यह तो register तो हम करने हैं इसको unregister करना भी ज़रूरी है वरना Firebase पर लोड पढ़ेगा, वह register करता हैं तो चोड़ते जाएंगें और un दूल सही बताया है, यह Use Effect में लिखा जाएगा, इसको मैंने कट किया यान से, और मैंने कहा कि भई, Use Effect, ठीक है, और Use Effect के अंदर मैंने यह function बनाया, इसके अंदर कॉआ डालके Empty Area दिया, कि मैंब करकिर स्थी नियुरत करें कि लिए कि अ मतलब के उगिए इसके डिपेंडेंसी आरेकं कि स्कामिए कि वहां थिए प्लास पर जिए करका चांदी ते खुरी स्थी जड़ियो invasal भी और नहीं हो मुझे इसको बंद करके tap को दुबारा खुलना होगा, इसको मुझे बंद कर भी खुलना होगा, अब देबुआ ये सिर्फ एक दफा ही चलेगा, मैंने पेज़ को रिफ्रेश किया, एक दफा चला था, एक दफा बी नहीं ये दो दफा चला है, दो दफा ये क्यों चला, यूजएफेट जर भूमोंके दो दफ़ा हुआ है use-effect जर नऔर ऑग जो दफ़ाव चला है क्यों दो दफ़ाव 5 कि अनल में यह करना इस दा पता है मुझे भी नी कि 싸़ा होला है कि वो सम्टाइम डेवलप्मेंट में जबाब थे तो दो दफार चला रहोता है चीज़ों को यूस अफेक्ट को ऐस्तर पर वो दो दफार से दावते हैं हाँ अब आपने काल आपकर देखाएगा खार अब जब तक यह आपकांपोनेंट के दुपारा नहीं हो जाता और वो कभी भी निँ होगा है जब तक में पेज पूरा रिफ्रेंश न करूं कभी यह ओन निहोगा कभी भी नोओड होगा, जब तक मैं पेज रिलोड ना करोगा कुछ भी कोई बटन दब हो, मैं लोग इन करो, साइनप करो, कुछ भी करो मैं, होंग गैलरी अपाउट, कुछ भी करो मैं, वो दुबारे नहीं चलिगा ईसको भी बंद करानाँ जरूरी है अभी ऑदेखें और बंद करानाँ जरूरी है अभी वह देखते हैं वह बंद कियसाना है अभी क्यों चल ला है अट लुप में इअagonal सेपिव प्री। कंपोंड नियदी आ चल ला उत रिज्क यहिए निए इस variable में जाता है तो वह component रिडेंडर होता है तो होता ही ये था कि वो पहली बार जैसी चलता था, वो क्या बोलता था इस login को करता थो true , तो यह जो ऑन स्टेट चेंज हो है अब यह राइजिस्टर हो गया अब यह जब भी मैं लॉग इन लॉग आउट करूँ मैं यह मुझे बताएगा तो अब हमें क्या करने है अब लॉग आउट का बटन दबारा है मैं किदर है अब लॉग आउट कर लें यह काफी होगी है अब लॉग आउट तो गरें करें इसके वैल अच्छा वाई गेट स्टाटिक डॉक्युमेंट तो यहां पर भाईसाभ हो गया खतमा अब लॉग आउट इन्होंने बताया नहीं कि कैसे होगा मैंनेज यूजर में चलते हैं ढूंडते हैं कि लॉग आउट करना कहां पर बताया है रोन यहां पर तो नहीं है पास्वर्ट अथेंटिकेशन में चलते हैं यहां पर बताया होग चलते हैं हां साइन आउट यहां यहां अच्छा वैसाइन आउट बिल गया है में कहां पर होता है यह साइन आउट अब अभ यह साइन आउट को बटना के हम लगाना है जpp लगाना ने तो चलते हैं यह साइन आउट का जगारते है तो मेरा जो नविगेशन बाहर है वह एक्चلि मेरी कहां में बनाव है प्रेने पास अपर यहां पर बनावा ए तो मैं kinda up यहां पे आके इसको इंपोर्ट कर लिता हूं, अच्छा कि क्योंकि एक ही जगह से इंपोर्ट हो रहे हैं तो इधर ले आता हूं, अलग से मुझे पूरी लाइन लिखने की ज़रोर के लिए, तो साइन आउट को मैंने इंपोर्ट कर लिया, और साइन आउट का जो कोड है, व पूटफोलियो यह सब लिखा हुए मुझे इसी के सार एक बटन मनाना है जो क्या होगा लोगाउट लिखा होगा उस पर ठीक है और वो बटन होगा एक्चली सही उसमें यह दूर नहीं होगा ठीक है बटन के ऑन क्लिक पर मैं एक फंक्शन चलवा लूँगा मेरी ठीक है यह बटन मना दी है मैंने लोगाउट का इसके एक इसके ओन्टिक पर मैंने एक फंक्शन चलवा दी है मैंने गां लॉग आउट हैंडलर ठीक है लॉग आउट हैंडलर इपनवा दिया है मैंने कर पॉंस्ट लॉग आउट हैंडलर इक वाल स्टू और यहां पर यह मैंने पुरा पेस्ट कर दिया यह नाउट अच्छा लॉग आउट हैंडलर के बेटकी अंदर मैंने क्या किया मैंने इक आउट का पूरा पूरा कोड लिख दिया साइन आउट जब मैं करता हूं तो मुझे डॉट दें की उपपर या तो डॉट केज की उपर इसका रिज़र्ट मिल गाता है अगर dot then चलता है, इसका मतलब है कि sign out successful, और यही चीज़ अगर, यहाँ पर मिलती है मुझे, तो इसका मतलब है कि sign out, क्या हो गया? अगर, फेल्ट, ठीक है जी, अब चुँके पहले तो log out का button यह sign out का button था ही नहीं, तो मेरा यह जो on off change है, यह चल रहा है कि नहीं चल रहा है, अब मेरे पास यह confirm करने का तरीका ही था, अब मेरे पास यह confirm करने का तरीका है, क्योंकि एक button है, अब log out का, अचा भी इस, ऐसे बन यह जो गई यह वाला part, मेरा, सही है ना, अचा, अब में यहाँ पर से जब log out का button दबाऊंगा, अभी यह login है नो, obviously, जभी तो home पे खड़ा है, मैं log out का button जैसे ही जबाऊंगा, तो देखो यहाँ पर क्या ओडो, auth change, log out, यह जितनी बार register हुआ था उतनी बार print किया है, होना चाहिए, अभी देखते हैं वह कैसे होगा, well, तो sign out successful लिखा वा गया, और यह मुझे login के page पे उठा के गुमा के लिए है, अब मैं refresh जितना भी करूँगा, यह क्या होगा, यह तर ही रहेगा, जैसी login का button प्रेस करोगा, यह मुझे गुमा के home के लिए लिए और auth change, इस अब यह इसका जो observer है ना मेरा, on auth change वाला, उसको मुझे क्या करना होता है, उसको मुझे खत्म दर्वाना होता है, अब वो खत्म दर्वाने वाला option यह में किदर होता है, यही से देख लेते हैं, suggestion में शायद मों बता लेते हैं, ठीक है, जब यह function call होते हैं तो मुझे unsubscribe यह दे देता है, खुद ही दे देता है, unsubscribe, ठीक है, तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ मुझे कहता हूँ कि यह const, unsubscribe equals to this, ठीक है, यह unsubscribe मुझे खुद ही देता है, जब यह call होता है, तो खुद ही मुझे कहता है, यह unsubscribe दे रहा हूँ मैं आपको, अच्छा यह unsubscribe मैंने कहां पे लगाना है, यह मैंने लगाना है, जय क्लीनप पे, component का clean up हम पहले discuss कर चुके हैं जाते हैं मुझे याद कर रहा है कैसे करते थे याद है बताओ return लगाते है ठीक है return पे मैं क्या करता हूँ एक function यहां से return करवाता हूँ ठीक है और इस function के अंदर मैं जो भी चीज लगाऊंगा वो क्या होगा वो इस component के अन्माउंट होने पे वो चल जाएगा यह function जो कब चलेगा इस component के अन्माउंट होने पे तो अब देखो हो क्या रहा है जैसे ही यह मेरा page खुलेगा जैसे ही यह component इस्क्रीन पे visible होगा वैसे ही क्या होगा subscription हो जाएगी server पे एक socket open हो जाएगा जो मेरे पास connect हो जाएगा और जो मझे real time में data दे रहा होगा सही है अच्छा उसके बाद जैसे ही मैं अपना tab close करूँगा या page को refresh करूँगा तो पहले क्या चलेगा? unsubscribe चलेगा पहले server से उसको disconnect करेगा socket को अगर मैं refresh करका हो पेज को तो पहले server से उसको disconnect करेगा clean up करेगा उसके बाद वो refresh करेगा तो अब अगली बार जब refresh हो के दोबारा लोड़ोगा तो फिर नए से से वो connection बनेगा इस तरह होगा क्या? कि कभी भी मेरे पास एक से ज्यादा subscription ही होगी और एक से ज्यादा subscription जहाँ होगी मेरी app हेवी होना शुरू होगी मेरी app हेवी इस वज़े से होगी कि वो जाहर है जितने connection बनेगा है server से वो वहाँ से data receive करेगी तो internet का data भी ज्यादा मेरा जाएगा और जब वो data retrieve करे जाहर है रैम memory मे लेकर आना है उसना फिर server पे भी क्योंके 3-4 extra connection बनेवे है यह 10-12 जितने भी बनेवे है तो वो server की जो resources है वो जाया हो रही है मेरी ठीक है जो होनी नी चाहिए तो मैं subscribe जहां पर run करता हूँ न यहां पर मैं क्या लगा देता हूँ एक console भी लगा देता हूँ console.log ठीक है unsubscribe function called ठीक है तो अगर यह log आ रहा है तो इसका मतलब है कि यह function नहीं है clean up function actually है सभी है यह clean up function actually unsubscribe तो इसके अंदर हो रहा है यह function असल में clean up का function है तो आप ज़रा देखते हैं आगे इसको वैसे आप नए टैब में खोलूँगा ताके वो पुराने वाले टैब कास पर कोई असा पना ठीक है देखो जैसे ही मैं पेज को refresh करता हूँ ना पहले clean up call होता है जबो मैं पेज को refresh करूँगा ना यह पहले clean up call हो उसको खतम किया पुराने वाले हो और फिर मैं इसरे से यहाँ पे किया अब लॉग आउट दबाऊंगा लॉग आउट हो गया लॉग इन करूँगा दुबारा से लॉग इन हो गया अब इस पॉइंट पे हमारा जो फाइर बेस लॉग इन जो था वो complete हो गया बस यह navigation बार को मैं सोच रहा हो तोड़ा सीधा कर लूँ फिर आपके questions भी रहते हैं क्या आज मिंट पहीं दो था आज मिंट ही था और क्या था कौन सा करना है GitHub क्या रहिए अब भाई वो तो तुम लोग मुझे करके दिखाओगे अब सब चीज़े मैं ही चलो बता दूंगा एक मिनट पहले में इसका यह सीधा कर रहा है मुझे इसको देख देखके रहा इंसाइटी उठ रही है dead.nev bar में मैं क्या लगाना है डिस्प्ले बो लगा दे रहा सही है सीधा हो गया और यह dot को हतम करने के लिए क्या लगाते है text decoration list style list style list style type और none good और इसपर तोड़ा प्र बॉर्डर शॉडर भी हो जाए dot nav पर के अंदर जो li है और नहीं वो li के अंदर यह भी तो है आप आप li के लगा दो जैंद सही है li li जो यह उस पर क्या लगातो आप इंद बॉर्डर लगा दो बॉर्डर लगा दो बॉर्डर लगा दो वन विक्सल solid और black सही है और क्या कहते हैं margin दे देते हैं इसको ताके थोड़ा एक दूसरे से दूर दूर हो जाए पांच पिक्सल मैंने margin ले दिया अच्छा इसको मैं border radius देता हूं 10 pixel ठीके गोल गोल हो गया यह लास्ट वले पे भी आगे करते हैं इसका भी कुछ करते हैं और मैंने का dot nav bar के अंदर li है और उसके अंदर anchor type उसको क्या दे दो padding दे दो 10 pixel टेक्स डेकोरेशन से यह border अट जाएगा न क्या होगा underline जो हो रहा है text text declaration अब कुछ अच्छा सा लग रहा ने इस तरफ से इतना आगे क्यो आया आप इस तरफ से इतना आगे जो आगे लिए है अच्छा इसको मैं जस्टिफाय कॉंटेंट कर दाता हूं राइट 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 पे होता है यह जितने भी नैविगेशन पार होते हैं राइट पे होता है अच्छा यह जो एप.js पे मैंने बटन बनाया वाता है एक्स्टरा अच्छा इसको मैंने बटन में अटवा दिया और उपर भी इसके कुछ आएगिए अच्छा नियों मैंने पैडिंग बहुत ज़्यादा देदी है इसकी वज़े से लिए है इसको मैंने जूम-इन भी तो बहुत ज्यादा किया लाय नब यह उपर बीसका रीसेट जोम-इन इसका reset ठीक है वही तो ये कुछ मेरा इस तरह से हो गया भी log out करूंगा मैं तो ये आ गया और जब मैं log in का button प्रेस करूंगा तो ये कुछ इस तरह का गया ठीक है border radius थोड़ा से बढ़ा देते हैं इसका बहुत कम है border radius ठीक है border radius थोड़ा से मैंने बढ़ा दिया well आप लोग चाहें तो मजीद इसकी styling को बहतर बना सकते मैंने तो ऐसी मतलब गोजारे live किये सिर्फ अभी styling इसकी ना ठीक है जी तो ये home page आगया आपका और ये profile ये about ये gallery और log out अगर मैं once कर देता हूं मैं अब आउट पे खड़ा हूं यहां पर और इसमें मैं once log out का button press कर देता हूं तो मैं जितना भी back का button press कर लूँ मैं उस पे वापस नहीं जा सकता हूं ठीक है, ब्राउजर से बाहर आसकता हूं लेकिन दुमारा में अब आउट के पेच के नी जा सकता हूं, ठीक है, क्योंकि मैंने उस पर और गार्ड लगाया है वाई टर्णरी ऑपरेटर के जरी है, कंडिशनल किया है, कि मैं अगर लॉगिन टू हो जबी ही राउट्स दिखाय है, हाँ, कोड़ मैं आगे है, मैं यह रूप, माउंड माउंड निया होता मतलब जब वो, इस स्क्रीन पे जब आपका कंपोनेंट आता है, याणि मैमरी में जब यह अपोनेंट लोड हो जाएगा, उस की बात हो रही है, माउंड, आपने यह पाल है, कि अब्स्क्राइब इवेंट्स तुम्हें समझ आये ते इवेंट्स की जावा स्क्रिप में हमने क्लास बीदी जिसको यह सब्सक्राइब अन्सब्सक्राइब समझ दिया रहा है वो इवेंट्स वली क्लास के रिबॉर्डिंग दुबारा देखियो वो पढ़ी विये प्लेडिस्ट के अंगर अन्सब्सक्राइब थोड़ी होंगे क्यों होंगे अन्सब्सक्राइब वो तो मुझे यह चेंज मिलेगा यह सब्सक्रिप्शन चलेगी मेरी लॉग इन लॉग अन्सब्सक्राइब होगे मुझे इवेंट मिलना बंद हो जाए अन्सब्सक्राइब उसको बोलेंगे जब नहीं, बिल्कुल भी होना चाहिए, भाई, फेस्बुक, इस कंप्यूटर में एक फेस्बुक चल रहा है, तो मैं तुमने का सर अपना लॉग आउट करें, मैं अपना करूंगा लॉग इन, मैंने लॉग आउट कर दिया, तुमने अपना पासफर्ट डाल लॉग इन हो गया, पिर तुमने कुछ किया, तुमने छोड़र, फिर दूसरा कोई आया, इसननरे रोला तो मैं अपना लॉग इन करूंगा, उसननरे लॉग इन करूंगा, तो यह लॉग खना लॉग आउट चलता रहाइब, इसे ँस भी ऊद्सक्राइब नी होना चाहिए, उद्सक्राइब हो नहांब पर मैं पेज को रीफ्रेश करता हूं तो बडब डब डब शब्रेश्टों होगी पेज रीफ्रेश के तो नहीं है एचि फुर्ड लेकिन प्रोड़क्शन में असूरत में होगा कि कोई वेरीबल चेंज हुआ और वो कंपोनेट रेंडर होगा वो फिर दुबारा से चल पड़ेगा तो यह एक तो यूज अफेक्ट के अंदर लिखना है ताकि वो एक ही बार चले कंपोनेंट से दुबारा ना चले और उसके क्लीनप में उसको मैंने अंसब्सक्राइब करवाना है यह दो काम आपने लास्मी करने हैं यह दोनों में से कोई एक भी आपने छोड़ा अगर तो वो सब्सक्रिप्शन बहुत जयादा दफा हो जाएगी और आपकी पूरी एप स्रोडाउन हो जाएगी और किसी का कोई सवाल जी हाँ हाँ सब होता है अभी तो अभी तो आपने हेलो वर्ल किया है कर सकते हैं बिलकुल खोदी कर ले ना तो नहीं मतलब इतना भी कोई मुश्किल नहीं है देखो यहां पर मैं गया पास्वर्ट ऑथेंडिकेशन के अंदर अब यहां पर जो जो कुछ यहां पर पॉसिबल है ना वो सब यहां पर आप कर सकते हैं हमने यह बला किया, create user with email password ठीक है और ठीक है, sign in user with email password यह भी हमने कर लिया और हमने sign out कर लिया, तीन चीज़े हमने कर लिया अब इसमें और क्या क्या पॉसिबल है ना वो सब इसमें लिखा हो update user, delete user, x, y, z ठीक है, manage user के section में जाता हूँगा अब जो भी मैं भी करवाँगा न मैं यहीं से देखके करवाँगा देखो manage user में क्या लिखाव है, on or change का जो observer है वो लिखाव है यहांप ठीक है सब लिखाव है यहांपे, get a user's profile अभी किसी user की profile आपको get करनी है तो वो आप कैसे करोगे, वो लिखाव है अभी sign up के वक्त उसका नाम बगर आई, देखो update user profile यह भी आगया कि किसी user की जो profile आपको update कैसे कर रहा है ठीक है यह उसका तरीक है तो यह मेरा नहीं ख्याल कि कोई ऐसी चीज़ जो मैं आपको यहां पे लिखके दिखाऊँगा तो आपको समझ आएगा यह बहुत easy सी चीज़ आप इसको खुद भी कर सकते हैं Set a user's email address Send a user verification email आप उसको email भी बेज सकते हैं कि आपको मैंने email भेज़ दिया जाके बटन दबाब verify हो जाएगा तो आपको कुछ भी नहीं करना आपको यह send verification email भेजना है और उसके पास automatically एक email चले जाएगी मैं यह भी कर सकता हूँ sign up के फॉरण बार यह काम करवा देता हूँ मेरा sign up के तर है यह रहा सभी है sign up handler है ना यह sign up handler का किया मेरा यह रहा sign up handler के then मेरा यह काम करवा देता हूँ फॉरण ही ठीक है इसको import करवा लेता हूँ उपर यह import हो गया है यह पर और send verification email मैंने जैसी sign up हुआ मैंने का फॉरण इसको email भेजो that's it इसको फिर आप बात में चेक भी कर सकता है कि उसने verify किया कि नहीं किया आपने देखा था जब मैंने थोड़ी दिर पहले sign up किया था और sign in किया था तो वो मुझे पूरा यूजर को object देता था उसमें लिखा था email verified true false वह पर मुझे आ रहा हुआ कि इसने वह button प्रेस किया है कि नहीं किया यह पीछे automated है आपको कुद करने की ज़ूरत नहीं है email firebase खुद भेजता है अब resend का button जो दबाएंगी उसके आप यह दुबारा चला दो इतना code दुबारा चला तो दुबारा send दो दो ठीक है तो बहुत ही easy है यह अच्छा sign up करते वाक्त वो data कैसे बेजना है name वगर आप इसमें कही नजर नहीं आ रहा है reset password का link बेजना है तो वो भी यहाँ पे available है आपका एक page वो भी होता है reset password का button दबाओ वो बुझत आपना email बता दो और फिर email पे आपको बेज दूँगा मैं के आगे का process क्या है तो वो reset password पे अपने यह function call करता है यह तो auth पता है आपको get auth करके देना उसके बाद email लिख के आपके बेज देना वो firebase खुद बेजेगा उसको back end पे के पीछे क्या करना है क्या नहीं करना है वो खुद बेजेगा ठीक है delete user भी कर सकते हैं और re authenticate user भी अभी वो नहीं पता चला है के sign up करते वक्त उसको वो कैसे बेजेंगे डेटा कैसे बेजेंगे sign up करते वक्त मैं email और password के लाव भी कुछ चीज़े बेजना चाहरा हूँ वो कैसे बेजेंगे वो यहां पे कहीं पे जिकर नहीं है message or call message or call message or call message or call इतना पहले कर के लाओ के फिर आगे बताओ अभी वैसे टाइम ओवर ओगे आपकी क्लास का इतना करके लाओने पहले जो अभी बस वो एक लास चीज मैं देख रहा हूँ के वो sign up करते वे ना क्या वह वहास है अभी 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 आप। फार्वेस स्लेश ओपॉस यह काम करते हैं जहां से इसने इंपोर्ट के न हम जा के चेक कर लेते हैं कि क्या इंपोर्ट है इसकी यह है न टेकलिदेशन वो इसने सीधे तरीवे से बताया कि नी'll है रही है न टॉक्यमाट में तो पर हमें हमें करना का पढ़े गा मजबूरन हमें जाके न उसके देखना कब देखा को यह oh यह मैं जा रहा हूँ नॉट मॉड्यूल्स में राइट ठीक है यह नॉट मॉड्यूल्स में जा रहा हूँ है और नॉट मॉड्यूल्स में जाके मैं देखना चाहा हूँ कि जब मैं करता हूँ है create user with email password तो उसमें क्या मेरे पास? email और password के अलावा भी कुछ कुछ देने को option है तो वो मैं चेक करने जा रहा हूँ गी ठीक है एफ में चलते हैं सी सी ये भी चल रहे हैं डी एफ अब एफ के अंदर फाइर बेस होगा है या भी गहीं घेरा फाइर बेस फाइर बेस स्लेश और और इसमें जो कोड है ना मेरे भाई वो ऐसा है के से प्ơल दूबग Y मी अगपोर उगर। जरने कि वो दूश स्लní है वो अर्या लूगी है आव पूर। नहीं हो रहा है थे मीनीफाइट है है तो हम फाइरए इसकी उस पर चलते है ओविशिल रेपॉर्ट रॉपे रहां तो नहीं होगा है यहां पे फाइर बेस का जो वैप वाल ऐस डिके है हम वा जाना चाहिए अगर नहीं उसको क्लोस सुर्स ही तो नहीं कर दिया है अगर बेस कर दो नहीं कर दो नहीं कर दो नहीं कर दो नहीं है तो यह था अगरे नहीं कर दो नहीं कर दो नहीं कर दो नॉर्डविक्स फिर्ज्ट मैं पर दो नग वाल नुगा नें मैं यहां पर उसले लिंक दिया होगा यह फाइर बेस अच्छा फाइर बेस से ज़रा चलते हैं यह अगर इसकी ओफिशल रिपॉर्ट गी तो यहां पर से ज़रा जाके देखते हैं अब के अच्छा यह हम आगया है इसमें आउथ को तराश कर लेते हैं अधर काया यह रहां आउथ ऐसारसी वह बहुत कुछ इसकी है इसमें तो ढूंड़ने ढूंड़ने में कल लेगा अथेंटिकेशन email and password.js और .ts यह आगया है मारों को बहुत को लगोड़ने अब यहां के उजरा में कौन सा बोलना है क्रियेट यूजर ना साइड इन में पस्वर्ड क्रियेट यूजर इसमें आई ना साइनप टोट यह स्में आइड नहीं मिल रहा है जो इसको इसको वाइन सोच रहा था ऑफिशिल डॉक्यूमेंटेशन सा तरह नहीं मिल रहा था तरह डाइरेट जाएके देख लेगाद लेकिन मेरा ख्याल है इसको मैं अलग से गूगल करना मड़ेगा अब क्योंकि इतना वड़ा डॉक्यूमेंट हैं का उसमें तहां डूंडे बना है तो कोड इनका इतना ज्यादा खतरनाप गिसम का है अलग से गूगल करते हैं सही है पहले दोस फंक्शन का नाम लिख देते हैं जो था create user create user with email password set name and profile photo generic करते हैं firebase create user with email password display name url अच्छा किसी नहीं पर जवाब किया है लेकि firebase admin वाले पर उसने जवाब किया है firebase dot admin paege कैसे होगी wein firebase dot admin paege इस कर से होगी that चेंगा नहीं होग झायोग water प्रृट्जर वा झायो झाल यहीं होगग उनिवी में चाल लंग लगभजा झाल झाल अच्छा एर चीज और भी तो मैं कर सकता था यहां पर ज़रा मैं हाथ रखते देखता हूं कि सजेशन में मुझे क्या क्या बता रहा है यह मुझे कह रहा है और दो इस्ट्रिंग दो प्रिमेर और पासवर्ड दो बस और कुछ नहीं बता रही है वाइल साइन अप वो तो अपडेट तो शो कर रहा है कि आप बाद में अपडेट कर लो रहा है वो तो बता रहा है लेकिन मैं सर्च कर रहा हूं कि कोई ऐसा तरीका है कि वो साइन अप करते महीं न सारी शीज़ों उसको साथ सब बतावे वो तो अपडेट तो दिखा शुका हूं है कि वो अंगर कंशन मौजूद है हाव तो इंक्लूट नेम वेन स्टोरिंग इमेल हंग कि वो दो गप सक एंप, पेसे आप सक दो अंगर के वो अंगर के दो अंगर चुशाउ ने लूशब माझाने वो तो अंगर चॉशाव नेक्ज़ब वो अंगर कि वो ऑने टा हूं Χवां पुशाव अंगर हैं आज एंअ के लाउ एंग, גם क मलईंग एंग कराहूर हुम Istज यह हम ऊजए हमında के समयर खरेजम हैं pokई छहाल है, के सहरा है वे रिभये, के लिए ऑाहिछ और प्यवचिक पर प्यवचिय को सी एंडी को जरीशा खुड़ है? प्याल करेंशिय को दो जड़ गहादान एंडी को बादे हैं तो प्याल करेंशिय को जड़ा है लड़ी से खशशिय का नचिशे हैं अच्छा यार कोई साइन अप के साथ साथ नाम भेजने का कोई तरीखा मुझे नहीं मिला ठीक है आप भी सर्च कीजेगे और आपको मिले जाए तो नेक्स क्लास में मुझे बताईएगा फिलहाल आप क्या करने हैं यही भले जो अपडेट प्रोफाइल का जो तरीखा है इसी को यूज करते हैं क्या करने लगें साइन आप के साथ साथ मुझे उपर मैं यह गाम करवा सकता हूं कि फोरन इस की प्रोफाइल अपडेट करता हूं तो मैं यह करने ड़ा हूं कि बाइट यूजर विद इमेल पासवर्ट के जो दैन है उस पे जा पे मैं वेरिफिकेशन इ अपडेट प्रोफाइल और डिस्प्ले नेम की जगा मैं बोल देता हूं कि क्या लिखवा दो वो नेम लिखवा दो जो उपर इस्टेट वैरियेबल में जो लगा हूं ठीक है यह वाला नेम यह लगा हूं अच्छा प्रोफाइल फोटो अगर आप चाहें तो आपको पता ह अप्रोफाइल फोटो अप्रोफाइल लबा सकते हैं फिलाल में सिर्फ नेम यह लगा रहा हूं तो मैंने का बही जैसे ही चल पड़े ना डॉट दन तो अब क्या करो आप ऐसे करेके बो लगाता हूं ठीक है अच्छा ओट डॉट करें यह कैसे हुआ है यहां से जो गेट चलता नहीं कि उसमले से हुआ है ओट डॉट करेंट यूजर कभी भी लिखेंगे आप तो अपको करेंट यूजर अवेलेबल हो जाएगा नजर आ जाएगा ठीक है तो चलते हैं जर आब एक दफा और साइन अप का बटन प्रेस करते हैं पहले मुझे जाहिर है दोबारा ज जाहिए अब क्या करने लगा हूँ अब मैं क्या करने लगा हूँ? साइन अप मैं गया है और यहां पर मैंने नेम एंटर किया इंजमाम मलीक, इमेल लिखती मैंने, मलीक एंटसर बार और मेरा पहले से जो सेफ पासपर्ट था वही मैंने यांपे लगा दिया हूँ वन टू थ्री फोर फाइव, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है और अब मैं साइन अप का बटन प्रेस करने लगा हूँ अच्छा छे डिजिट का होना चाहिए बासपर्ट, शिक्स रही है तो मेरा क्या हो चुक है यहां पर, यूजर क्रिएट हो चुक है ठीक है, यूजर क्रिएट होने के साथ सब मेरे यूजर का नाम भी सेट हो चुक है क्योंकि मैंने साइन अप के फॉरण बार ये नाम सेट करवा दिया था तो वो भी सेट हो चुक है अब ये नाम मैंने क्या करना है, स्क्रीन पे डिस्प्लेय करना है अब किसी भी जगह पे पूरी एप में जाकर मैं क्या बोलूँगा, मैं ओध.currentuser जब मैं बोलूँगा तो मुझे क्या हो जाएगा, वो चीज अवेलेबल हो जाएगी तो मैं चाहता हूँ के navbar में वो नाम भी शोग हो सही है, तो मैं app.js में आजाता हूँ और app.js में आके मैं क्या करता हूँ जो मेरा navbar है वो ये है न तो मैंने का भी logout के button की भी बात क्या आजाए, उस बंदे का नाम लिखा वागए तो मैंने का यहाँ पर क्या कर दो आगए, यहाँ पर उस बंदे का name ऐसे display कर रागए, ठीक है user name full name कर देता हूँ कर देता हूँ कर देता हूँ तो सिर्फ named यो, कुछ उस पर नहीं cross लगा के देता हूँ अच्छा और, अब obviously, जो चीज मुझे screen पर display करवानी होती है, वो मुझे कहां रखनी होती है state variable में, तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, एक state variable और बनाऊँगा जिसके अंदर मैं क्या नाम रखूँगा user, full name कर ना full name और set full name अब जब मेरा use effect चलेगा use effect के अंदर मेरे मेरे में क्या मौझूद है यह auth मौझूद है इस auth से क्या निकाल सकता हूँ मैं dot current user निकाल सकता हूँ तो मैंने काया के भाई, set full name मैं क्या करवाद हूँ यह auth dot current user ना पूरा का पूरा उसमें रखवाद हूँ और साथ-साथ मैंने क्या बोला, मैंने का भाई, full name को क्या करदो यहाँ पर console भी करदो ताकि मुझे दिख भी जायना के full name में आ कि आ रहा हूँ बलकि full name में किसी कोई console करवात है यह auth dot current user कोई करवात है क्योंकि मुझे चाहिए सिर्फ full name क्योंकि इसमें आयेगा बहुत सारा कुछ फुल नेम के इलावा भी बहुत सारा कुछ आ रहा होगा अच्छा मुझे exactly वो पता नहीं चल रहा है कि वहाँ पर वो कौन से वले में आ रहा है गो लोग ठीक है तो मुझे ऐसे करके करना होगा ताकि मुझे exactly पता तो चले अच्छा अच्छा वह एक्चली हुआ है कि जैसे ही यह मेरी एप लोड़ होती है तो यह उस वक्त तर उसको समझ नहीं आया होता है कि अभी तक करन्ट यूजर कौन है क्योंकि वह एप लोड़ होने पे जाहर है वह सारे डेटा दोबारा से उठा के लाता है तो यह जब शुरू में बिलकल चलता है तो यूजर इसको मिल ही नहीं रहा है वह यूजर इसको क्या हो रहा है नल मिल रहा है वह यूजर इसको नजर नहीं आ रहा है पर क्या किया जब एप कैसे में इसको सुएट करें ंडी मुझे और चेंज में भी जो नाम मिलता है वैल मैं काम करता हूँ मां और चेंज के दैन लियोपर यह काम कर वारी तहुम उस पर मैं यह काम कर वारी तो क्योंकё जब तक तो समझ आ चुक होगा तो आप यहां पर लेता हूं पर पर यहां पर कर लेता हूं यह ल करिinação आपक तक तो उसको बता चल चुक होगा यह मुझे , यह पर यहां पर मिल रहा हूँ . display name मुझे इसको इसको मैंने फुल नेम पर निगए अब जब मैंसको रीफ्रेश करता हूं तो जो नाव आटमेंटिक अरहा है हाँ भई, सवालाग बोलो बोलो इसके लिए नहीं बनाते हैं जो बबल बनाव है ना अलग से नहीं बनाते हैं उसी बबल में उसको डिस्पले गर वाद हो जाए पहले भई आयर नाम लिख आए दर और फिर उसके बाद आयर बटन में आवगा हो तो कि एक फील आए कि यह बंदा लॉग इन है और यही होने लगाए लॉगाए हाँ भई कोई कुष्टिन किसी का सवलाग कोड में यह वालो कोड में आगी है यह वालो यह वालो अवह वह वह अभी हमने कॉंटेक्स अपियाई नहीं पढ़ा है वह अभी तक उसकी दुरग तो नहीं बढ़िया इस पॉइंट पर कहा दो पढ़िया पढ़िया इस पॉइंट के काहा दो पढ़ियो हाँ हाँ इसमें जहां पे भी आप डॉट करेंट यूजर करोके नाम जाए रगा हर जिस कंपोनेंट में आपको चाहिए वहाँ पे डॉट करेंट करोके नाम मिल जाए रगा हाँ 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 यह मिल जाएगा हाँ और कोई वेस्टन हाँ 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 यह इसमें बड़ अच्छा बदाया हाँ यह इसमें बड़ अच्छा बदाया है अभी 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 आपको ना कल करके लाए सब लोगों और आइडियली क्या हो कि जो Facebook का क्लोन वगर आपने वड़ाया हो था न Twitter वगर उसमें यह इसमें अभी मैने सिर्फ साइन अप और लॉग इन बताया है और लॉग आउट करना बताया और और चेंज बताया इसमें रिसेट पासवर्ड निक बताया है अगर बंदे ने इमेल वेरिफाई के लोग पर पट्टी आरही हो हर वक्त आरही हो और रिसेट के बटन भी आरहा हो उसको ठीक है अगर मैं पासवर्ड बूल जाओ तो फॉर्गेट पासवर्ड मैने नी बताया वो सब आपको करके राना है next class ठीक है फिर हम करेंगे github सही है github अभी जरूरी है social login कोई एक हमें करना है Facebook करके मैं करके दिखा दूगा Google भी सबसे मुश्किल था मतलब easy न बुलना है यह पहुचा नहीं है सबसे easy है Facebook मेरा easy Google easy है वो कर लोगे लेकिन Facebook सबसे easy है वो नी करना अब जब करेंगे तो पता चल जाएग इतना तो गरो बाली सोशल लॉग इन बारहल मैं एक करके दिखाऊंगा मैं सारे नहीं करके दिखाऊंगा तो इतना टाइम नी होता क्रास में दो गंटे होता है यह खतम हो जाते है सभी तो यह नो पर समझ में आजाएगा आपको ओट मड़ी चल्ड़ों बिलते हैं चानल अगली प्रास में अगला